नमस्कार दोस्तों, तो हरियाणा के जितने भी छात्र हैं जो एग्ज़ाम की कर रहे हैं तैयारी, उनके लिए गवर्नमेंट ने आपका बहुत ही बढ़िया मौका दिया है। और हरियाणा पुलिस की जो वर्दी होती है उसके अंदर एक इमोशन जो है वो जागृत होते हैं और आपके इमोशन को ध्यान में रखते हुए गवर्नमेंट ने जो आपका हरियाणा में एक और वैकेंसी जो है निकाल दी है। हालांकि जो इससे पहले वाली वैकेंसी है जिसका जो आपका नंबर चार दो हज़ार बीस है, उसमें जो है तीन हज़ार सतासी बच्चों को ज्वाइनिंग दे दी गई है। कोर्ट में कुछ मामले अटके हुए हैं, इसलिए जो कुछ बच्चे जो अभी उनकी ज्वाइनिंग नहीं हुई है। तो जो बच्चे जिनकी ज्वाइनिंग हो चुकी है, और आपको बता दें हम कि तीन हज़ार सतासी बच्चों में से इक्कीस सौ बच्चे ही ऐसे हैं जिन्होंने ज्वाइनिंग ली है हरियाणा पुलिस की पिछले वाली। नौ सौ सतासी बच्चों ने आपका वहां पर ज्वाइन करने नहीं गए हैं। नौ सौ सतासी बच्चे लगभग जो है नौ सौ या हज़ार के करीब जो बच्चे हैं वो ज्वाइनिंग करने नहीं गए हैं। तो उन बच्चों के इक्कीस सौ बच्चों की ज्वाइनिंग हो चुकी है। फिलहाल जो है उनकी जो ट्रेनिंग है वो अभी स्टार्ट नहीं हुई है। उनका जो है जीरो पीरियड जो है वो चल रहा है। और कुछ जो बच्चे कल जाकर भारत भूषण भारती जैसे मिले थे, जिनको ये आश्वासन जो है भारती जी ने दिया है कि अभी जो बच्चे रहते हैं जिनकी ज्वाइनिंग होनी है वो भी ज्वाइनिंग जो है आपका वो एक साथ जो है ज्वाइनिंग करवा के उनकी एक साथ जो है वो भर्ती प्रक्रिया या जो है ट्रेनिंग की जो प्रक्रिया है वो शुरू की जाएगी। तो सभी बच्चे जिन्होंने अब तक जिन बच्चों की इंतजार था कि जो है उनकी ज्वाइनिंग कब होगी, तो उनको बता दें कि जो आपसे पहले जिनकी ज्वाइनिंग हो चुकी है उनको जो उनके साथ ही आपको जो है ट्रेनिंग करवाई जाएगी। और उसको जो है आपका कंप्लीट करने के बाद नई वाली जो वैकेंसी है वो ला दी गई है हरियाणा के बच्चों के लिए। और ये जो वैकेंसी है आपका वो अप्रैल के, जैसे वो चार दो हज़ार बीस थी, ये चार दो हज़ार तेईस आपकी आएगी और ये अप्रैल दो हज़ार आपका दो हज़ार तेईस के अप्रैल में ये भर्ती आपकी आ जाएगी। और इसके अंदर जो है छः हज़ार जो है पुलिस में जो है छः हज़ार कर्मचारियों को लेना है, जिसमें पाँच हज़ार जो है वो पुरुष अभ्यर्थी हैं और एक हज़ार जो है वो महिला अभ्यर्थी हैं। और दोस्तों आपको ध्यान यहाँ पर देना ये है क्योंकि ये उन्हीं बच्चों को बुलाया जाएगा जिनका CET जो है वो क्वालिफाई है। दे दिया गया है यहाँ पर कि जिनका CET जो क्वालिफाई है उनको ही बुलाया जाएगा सीटी। और कितने बच्चों को बुलाया जाएगा? छह से सात गुना बच्चों को पहले शारीरिक जांच के लिए बुलाया जाएगा, उनकी हाइट चेस्ट जो है उनको चेक होगी। उसके बाद दौड़ के लिए जो बुलाया जाएगा वो चार गुना बच्चों को बुलाया जाएगा। और ये बहुत ही जो है आपका पारदर्शिता वाली होने वाली है और इसमें विलंब नहीं होगा। तो जितनी जल्दी हो सके तैयारी शुरू कर दीजिए आप सभी बच्चे, और इसके अंदर विलंब होने वाला नहीं है दोस्तों, क्योंकि आप सभी को पता है कि इलेक्शन नज़दीक है और गवर्नमेंट जो है किसी भी प्रकार की जो है गलती नहीं करेगी। और गवर्नमेंट जो है पूरी पारदर्शिता से ये इस एग्जाम को लेने वाली है, इस भर्ती को करने वाली है। तो बहुत जल्दी जो अपनी तैयारी वो शुरू कर दीजिए आप सभी बच्चे।
और ये जो है आपका है बड़ी खुशी की बात है कि 5000 महिला जो है आपका महिला 1000 अभ्यर्थी हैं और 5000 जो है आपका वो पुलिस अभ्यर्थी हैं। और आपको जो है भगवान करे आप जल्दी जो है कोशिश करो और उसके बाद अगला बैच मधुबन के अंदर आप सभी बच्चों का बने और जो आपका बैच होगा वो नवासी बैच होगा, क्योंकि सतासी अठासी बैच जो है वो हो चुके हैं इससे पहले हरियाणा पुलिस के। तो सभी बच्चे जो आपका इंतजार आपका खत्म हो चुका है और प्लीज़ जो है आप कोशिश कीजिएगा फटाफट तैयारी करने की, क्योंकि अप्रैल महीने में जिस प्रकार से हरियाणा में CET का जो एग्ज़ाम हुआ था तो बाकी जितनी भर्तियां आने वाली हैं साथ में हरियाणा पुलिस की भर्ती भी आने वाली है। तो बिल्कुल जो है इंतजार खत्म हो चुका है। अपनी तैयारी में जो जितने भी बच्चे हैं अपनी तैयारी में लग जाइएगा और जो है अपने वर्दी के जो सपना है उसको स्वीकार कीजिएगा। हमारे पास जो है हमारे बहुत ही मेहनती बच्चे जो है कुछ बच्चे जुड़ चुके हैं हमारे पास। ऑफलाइन की जो क्लासें हैं वो भी उपलब्ध हैं और जो ऑनलाइन का बैच है आपको जब भी आपकी वैकेंसी डिक्लेयर हो जाएगी ऑफलाइन के साथ साथ आपका ऑनलाइन जो बैच है वो आपको बता दिया जाएगा। एक एक बात का जो है आपका ध्यान रखा जाएगा, क्योंकि हमारे खुद भी जितने टीचर्स हैं वो गवर्नमेंट जॉब का जो CET का जो एग्जाम है उनका वो क्वालिफाई है और बेहतरीन तरीके से पढ़ाने की कोशिश करेंगे, क्योंकि भावनाएं आपकी जुड़ी हैं वर्दी के साथ और इन भावनाओं की कदर करेंगे, जितनी मेहनत होगी वो लगा देंगे। जो भी जो भी जानकारी आपको जो है हरियाणा पुलिस से संबंधित, हरियाणा CET से संबंधित, जब भी नया फार्म, जब भी CET की वैकेंसी के लिए मेन एग्जाम के लिए जब भी फार्म भरे जाएंगे तो एक एक जानकारी आप बच्चे को उसी समय सबसे पहले उपलब्ध करवाने की कोशिश करते रहेंगे हम और उपलब्ध करवाते रहेंगे। इसलिए चैनल को शेयर और सब्सक्राइब कीजिएगा चैनल को। धन्यवाद दोस्तों।